नमस्कार, स्वागत है आपका News World India में। आपके साथ मैं हूं पारुल त्यागी। देश में एक बार फिर कोरोना के मामले बढ़ने लगे हैं। ठीक हो रहे मरीज से ज्यादा एक्टिव केस में बढ़ोतरी देखने के लिए मिल रही है। देश में बुधवार को पैंतालीस हजार छह सौ से ज्यादा लोगों की कोरोना रिपोर्ट पॉजिटिव आई है। इस दौरान चवालीस हजार पाँच सौ छह लोग ठीक भी हुए और आठ सौ उन्नीस मरीजों की संक्रमण की वजह से जान भी चली गई है। इस तरह एक्टिव केस यानी कि इलाज करा रहे मरीजों की संख्या बढ़कर तीन सौ से ज्यादा पहुंच चुकी है। बता दें, देश में छप्पन दिनों के बाद नए केस ठीक होने वाले मरीजों से ज्यादा आए हैं। छप्पन दिनों के बाद ही एक्टिव केस में बढ़ोतरी देखी गई है। इससे पहले बारह मई को तीन लाख बासठ हजार केस सामने आए थे और तीन लाख बावन हजार मरीज ठीक भी हुए थे। इसी दिन एक्टिव केस की में भी छह हजार तीन सौ निन्यानवे की बढ़ोतरी हुई थी। इसके बाद से एक्टिव केस में लगातार गिरावट हो रही है। आरएसएस चीफ मोहन भागवत दो दिनों से चित्रकूट में हैं। बुधवार को वो पद्म विभूषण जगत गुरु रामभद्राचार्य महाराज से मिलने के लिए तुलसी पीठ आश्रम पहुंच गए। वहां करीब डेढ़ घंटे तक चली इस बैठक के बाद रामभद्राचार्य ने बड़ा बयान भी दे दिया। भागवत से मुलाकात के बाद जगत गुरु रामभद्राचार्य ने कहा कि आरएसएस प्रमुख मोहन भागवत का डीएनए वाला बयान अनुकूल नहीं है। रामभद्राचार्य यहीं नहीं रुके, उन्होंने योगी सरकार और पिछले दिनों हुए जिला पंचायत चुनाव पर भी निशाना साधा। बोले, उन्होंने कहा कि यहां के जिला पंचायत से मैं संतुष्ट नहीं हूं, लेकिन यूपी में फिर बीजेपी की सरकार ही बनेगी। उन्होंने कहा कि सरकार का कामकाज अच्छा नहीं है, योगी सरकार का काम केवल सोशल मीडिया तक ही सीमित है, उसका धरातल पर कोई असर नहीं दिख रहा है। एलआर अगरबत्ती यानी कि लालू राबड़ी अगरबत्ती की खुशबू अब चारों तरफ फैल गई है। लालू राबड़ी के बड़े बेटे तेज प्रताप यादव अब बिजनेसमैन भी बन गए हैं। उन्होंने अगरबत्ती का कारोबार शुरू किया है। इसका खास शोरूम तेज प्रताप ने पटना दानापुर के पास लालू के घटाल में शुरू किया है। लालू घटाल का मतलब लालू की गौशाला से है। वहां बड़ी संख्या में लालू प्रसाद गाय और भैंस रखा करते हैं। सत्ता में रहने के दौरान मुख्यमंत्री आवास में भी लालू प्रसाद का खटाल था। इसी में अगरबत्तियां बनती हैं और शोरूम से बेची जाती हैं। तेज प्रताप यादव शोरूम में हमेशा नहीं बैठते, कभी-कभी आते हैं, लेकिन यहां लगे सीसीटीवी कैमरे से वो हमेशा मोबाइल के जरिए निगरानी रखा करते हैं। शोरूम में कौन आया कौन गया, इस सब की जानकारी उन्हें खूब रहती है।
देहरादून में कांग्रेस ने प्रदेश भर में केंद्र और राज्य सरकार के खिलाफ जमकर विरोध प्रदर्शन किया। बढ़ती महंगाई, बेरोजगारी, भ्रष्टाचार के विरोध में कांग्रेसियों ने केंद्र और राज्य सरकार का पुतला दहन किया। देहरादून में कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष प्रीतम सिंह के नेतृत्व में पुतला दहन किया गया। इस दौरान पत्रकारों से बातचीत में प्रीतम सिंह ने कहा कि बीजेपी सरकार के राज में हर वर्ग परेशान है। महंगाई, बेरोजगारी, भ्रष्टाचार से आज जनता परेशान है। सरकार ने सत्ता में आने से पहले कई वादे किए थे जिसमें एक भी पूरा नहीं हुआ। इसको देखते हुए कांग्रेस पुतला दहन के बाद 10 जुलाई को मुख्यमंत्री आवास का घेराव करेगी। इंग्लैंड के खिलाफ अगले महीने खेले जाने वाले टेस्ट सीरीज से पहले शुभमन गिल के चोटिल होने की वजह से इंडियन क्रिकेट टीम परेशान है। 28 जून को टीम मैनेजमेंट ने बैकअप ओपनर के तौर पर पृथ्वी शॉ और देवदत्त पडिक्कल को इंग्लैंड भेजे जाने की अपील की थी, लेकिन बीसीसीआई ने टीम मैनेजमेंट की बात सामने से मानने से इनकार कर दिया। शुभमन गिल के स्थान पर पृथ्वी शॉ और देवदत्त पडिक्कल को इंग्लैंड नहीं भेजा जाएगा। देवदत्त पडिक्कल और पृथ्वी शॉ फिलहाल लिमिटेड ओवर सीरीज खेलने के लिए श्रीलंका में है। बीसीसीआई ने साफ किया है कि ये दोनों खिलाड़ी श्रीलंका में ही रहेंगे और इन्हें इंग्लैंड भेजे जाने का कोई प्लान नहीं है। चयन समिति के अध्यक्ष चेतन शर्मा ने हालांकि दो दिन पहले तक इस मेल का आधिकारिक जवाब नहीं भेजा था। चयन समिति किसी और बल्लेबाज को इंग्लैंड भेजने के मूड में नहीं है, क्योंकि चार सलामी बल्लेबाज पहले ही टीम में हैं। केंद्र सरकार ने विनिवेश की राह को आसान बनाने के लिए 36 से ज्यादा कंपनियों को वित्त मंत्रालय में ट्रांसफर कर दिया है। इन 36 कंपनियों को भारी उद्योग मंत्रालय से लेकर वित्त मंत्रालय को सौंपा गया है। जिन कंपनियों को सरकार ने वित्त मंत्रालय के हवाले किया, उनमें बीएचईएल, एचएमटी, स्कूटर इंडिया और एंड्रयू यूल का नाम भी शामिल है। दरअसल मोदी सरकार ने विनिवेश कार्यक्रम को सुविधाजनक बनाने के लिए सार्वजनिक उद्यम विभाग को वित्त मंत्रालय के अधीन कर दिया है। इससे पहले लोक उद्यम विभाग भारी उद्योग और सार्वजनिक उद्यम मंत्रालय का हिस्सा था। सूत्रों के मुताबिक अब लोक उद्यम विभाग को वित्त मंत्रालय के अंतर्गत लाया गया है, जो कि पहले भारी उद्योग मंत्रालय के अधीन में काम करता था। अब वित्त मंत्रालय के अधीन छह मंत्रालय हो गए हैं। सरकार ने पहले से ही रणनीतिक बिक्री के लिए करीब पैंतीस सीपीएसई की पहचान की है। इनमें Air India, Pawan Hans, BML, scooters India, Bharat pump compressors और प्रमुख इस्पात कंपनी सेल की भद्रावती, सलेम और दुर्गापुर इकाइयां शामिल हैं। एसबीआई के कस्टमर्स को सावधान रहने की जरूरत है। दरअसल चीनी हैकर्स एसबीआई के कस्टमर्स को निशाना बना रहे हैं। इसके लिए वो कई तरह के स्कैम का यूज कर रहे हैं। ये हैकर्स कस्टमर को निशाना बनाने के लिए व्हाट्सएप और एसएमएस करते हैं। व्हाट्सएप और एसएमएस के जरिए एसबीआई के कस्टमर्स को केवाईसी अपडेट करने के लिए कहा जाता है। इसके लिए मैसेज में एक वेबसाइट का लिंक भी होता है। ये वेबसाइट एसबीआई की वेबसाइट से काफी मिलता जुलता है। इस वजह से कस्टमर्स धोखा खा जाते हैं और कुछ मैसेज में एसबीआई की ओर से 50 लाख रुपए का गिफ्ट देने की भी बात कही जाती है। ऐसे स्कैम से लोगों को बचने की सलाह दी जा रही है क्योंकि ये सभी स्कैम है। इसी को लेकर साइबर सिक्योरिटी रिसर्चर ने चेतावनी भी दी है। मौसम विज्ञान विभाग के मुताबिक मानसून फिर से जोर पकड़ने लगा है। पश्चिमी तट में बारिश की तीव्रता 9 जुलाई से बढ़ने की संभावना है। पूर्वोत्तर भारत में बारिश की तीव्रता 9 जुलाई तक कम होने की संभावना है। आईएमडी ने कहा कि अरब सागर के ऊपर दक्षिण पश्चिम मानसून के मजबूत होने के कारण 9 जुलाई से पश्चिमी तट पर बारिश की गतिविधि में वृद्धि होने की संभावना है। कोंकण और गोवा, तटीय कर्नाटक, केरल, माहे में 9 जुलाई से भारी बारिश होने की संभावना है। विभाग ने कहा कि 8 जुलाई से दक्षिण पश्चिम मानसून के फिर से जोर पकड़ने के कारण 9 जुलाई से पूर्वोत्तर भारत यानी कि अरुणाचल प्रदेश, असम, मेघालय, नागालैंड, मिजोरम और त्रिपुरा में बारिश की तीव्रता और वितरण में कमी आने की संभावना है। बंगाल की खाड़ी से निचले स्तर पर नम पूर्वी हवाओं के 8 जुलाई से पूर्वी भारत के कुछ हिस्सों में धीरे-धीरे आगे बढ़ने की संभावना है। अमेरिका के पूर्व राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने बुधवार को ऐलान किया कि वो तकनीकी क्षेत्र के दिग्गज Facebook, TWITTER और गूगल के खिलाफ मुकदमा दायर करने जा रहे हैं। उन्होंने इन पर गलत तरीके से सेंसर करने का आरोप लगाया है। सूत्रों से पता चला है कि डोनाल्ड ट्रंप ने न्यू जर्सी के बेडमिंस्टर के अपने गोल्फ क्लब में संवाददाताओं से बात करते हुए कहा कि आज अमेरिका के फर्स्ट पॉलिसी इंस्टीट्यूट के संयोजन में मैं लीड क्लास प्रतिनिधि के रूप में Facebook, गूगल और TWITTER के साथ-साथ उनके सीईओ मार्क जकरबर्ग, सुंदर पिचाई और जैक डोर्सी के खिलाफ मुकदमा दायर कर रहा हूं। तीनों ही अच्छे लोग हैं। बता दें कि यूएस कैपिटल पर ट्रंप समर्थकों की तरफ से हमले के बाद सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म की तरफ से एक्शन लेते हुए उनके अकाउंट को सस्पेंड कर दिया गया था। 75 वर्षीय रिपब्लिकन नेता डोनाल्ड ट्रंप ने आगे कहा कि देश की शीर्ष टेक फर्म अवैध असंवैधानिक सेंसरशिप के प्रवर्तक बन गए हैं। भारत के कोरोना वायरस की दूसरी लहर से उभरने के साथ ही एकजुटता दिखाते हुए सैकड़ों इजरायली नागरिकों ने संगीत कार्यक्रम के दौरान प्यार और दर्द से उभरने के संदेश भेजे हैं। भारत के संगीतकारों ने भी इस कार्यक्रम में वर्चुअल रूप से हिस्सा लिया। तेल अवीव के हाबिमा स्क्वायर पर मंगलवार की रात एक कार्यक्रम आयोजित किया गया। कार्यक्रम में पहले से रिकॉर्ड भक्ति गीत केशव माधव हरि हरि बोल भी दिखाया गया। ये गीत अतीब भंसाली और आशीष रंगवानी ने गाया है। आयोजकों में से एक राज हेलविंग ने कहा कि इजराइल के लोग भारत की संस्कृति को बहुत याद करते हैं क्योंकि कोविड 19 की वजह से पिछले साल भारत जाना संभव नहीं हो पाया है। इस बुलेटिन में फिलहाल के लिए इतना ही। आप देखते रहिए News World India.